Hello friends, I am Jigar Patel. Welcome to our YouTube channel A J PATEL INSTITUTE. आज हम लोग स्टडी करेंगे CLASS 8 CHAPTER 1, जो कि है RATIONAL NUMBER। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हमें कुछ प्रीवियस फंडामेंटल है उसको समझना जरूरी है। जैसे कि हम स्टार्ट करेंगे पहले नंबर सिस्टम से। तो नंबर सिस्टम में सबसे पहले आता है NATURAL NUMBER, जिसको डिनोट किया जाता है कैपिटल एन से, और उसके अंदर सारे नंबर्स आते हैं positive starting from 1। So 1 2 3 4 up to positive infinity number. Then after है हमारा WHOLE NUMBER। WHOLE NUMBER के अंदर क्या है, जो NATURAL NUMBER था अगर उसमें हम जीरो को ऐड कर दे तो वो बन जाएगा WHOLE NUMBER, यानी कि 0 1 2 3 4 अप टू पॉजिटिव इन्फिनिटिव, और उसको डिनोट किया जाता है कैपिटल डब्ल्यू से। उसके बाद आएंगे INTEGERS। ये WHOLE NUMBER के अंदर जीरो से लेके पॉजिटिव थे, अगर इसके अंदर हम नेगेटिव नंबर ऐड कर दें, मतलब कि negative infinity to positive infinity, उसके बीच में आ जाएगा minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three. Negative side में भी बहुत सारे नंबर हो सकते हैं, पॉजिटिव साइड में भी बहुत सारे नंबर हो सकते हैं, और इसको डिनोट किया जाता है कैपिटल जेड से। उसके बाद आएगा RATIONAL NUMBER। अब RATIONAL NUMBER क्या है, जैसे कि हम समझते हैं रेशियो का मतलब क्या होता है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर जब दोनों साथ मिलते हैं, जैसे कि P by Q, तो P होता है न्यूमरेटर, Q होता है डिनोमिनेटर। जिस नंबर में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों आते हैं, जिसको हम standardly P by Q form बोलते हैं, वैसे नंबर को बोलते हैं RATIONAL NUMBER। यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये सारे number natural number, whole number, integer, ये सारे RATIONAL NUMBER है। क्यों? क्योंकि हम किसी भी फॉर्म में, जैसे कि 2 है तो हम 2 डिवीजन 1 लिख सकते हैं, तो ये सारे के सारे हैं, ये RATIONAL NUMBER है। इवन आफ्टर that अगर हमें स्टडी करना है जैसे कि 15 बाई 10, तो ये बन जाएगा 1.5, उस तरह से 3.5, 7.5, 7.2, ये सारे के सारे RATIONAL NUMBER है। अब हम बात करते हैं ODD NUMBER और EVEN NUMBER की, और साथ में प्राइम और कंपोजिट को भी रिफर करेंगे। सबसे इंटरेस्टिंग बात बताऊं मैं आपको, ODD NUMBER और EVEN NUMBER ये दोनों पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकते हैं, लेकिन प्राइम और कंपोजिट सिर्फ पॉजिटिव नंबर हो सकते हैं। ठीक है, तो ODD NUMBER की बात करें तो जैसे कि 1, 3, 5, 7, एक नंबर को जंप करके हम आगे बढ़ेंगे उसको बोलते हैं ODD NUMBER। और इवन में क्या आएगा तो 2, 4, 6, 8, ये सारे के सारे नंबर क्या है, EVEN NUMBER है। हम नेगेटिव, नेगेटिव साइड भी जा सकते हैं, माइनस वन भी हो सकता है, माइनस थ्री भी हो सकता है, इसमें माइनस टू भी हो सकता है, माइनस फोर भी हो सकता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे PRIME NUMBER की। तो PRIME NUMBER क्या होना चाहिए, PRIME NUMBER किसे बोलते हैं? ऐसा नंबर कि जिसके सिर्फ खुद और उसके अलावा एक मल्टीपल होना चाहिए। जैसे कि हम बात करें 2, तो 2 का मल्टीपल वो खुद और दूसरा एक मल्टीपल उसका 1 है। ठीक है, उसके अलावा कोई मल्टीपल नहीं होना चाहिए। जैसे कि बात करें 3, तो 3 का मल्टीपल कौन है, 3 इंटू वन थ्री, तो 3 और उसके अलावा सिर्फ एक मल्टीपल होना चाहिए, उसको बोलते हैं PRIME NUMBER। ठीक है, अब बात करेंगे COMPOSITE NUMBER। तो COMPOSITE NUMBER में जैसे कि कोई नंबर है जैसे कि 4, तो उसके मोर देन 2 मल्टीपल होने चाहिए। जैसे कि 4 का क्या होगा, 2 इंटू टू इंटू वन, ठीक है, तो उसको बोलते हैं COMPOSITE NUMBER। अब इसमें एक क्वेरी होती है बच्चों को कि ये सर 1 PRIME NUMBER होगा कि नहीं? नहीं, क्यों? 1 का सिर्फ एक ही नंबर है वो खुद, उसके अलावा उसका कोई मल्टीपल नहीं है, इसलिए 1 PRIME NUMBER नहीं है।
तो हम लोग स्टार्ट करेंगे CLOSURE PROPERTY से। सबसे पहले हम लेंगे NATURAL NUMBER। NATURAL NUMBER जैसे कि हमने प्रीवियसली डिस्कस किया उसके अंदर 1 2 3 4 से लेके पॉजिटिव इनफाइनाइट तक हो सकता है। अब हम लोग पहले लेंगे एडिशन। अब एडिशन के लिए हम क्या करेंगे कि NATURAL NUMBER एडिशन के अंदर क्लोज्ड है कि नहीं उसको चेक करने के लिए हम NATURAL NUMBER में से कोई भी दो नंबर को ले लेते हैं। जैसे कि हमने ले लिया 3 और 5। तो अगर हम 3 और 5 का एडिशन करें तो आंसर बहुत ऑब्वियस हम जानते हैं 8 आ जाएगा। यानी कि दो NATURAL NUMBER का एडिशन करें तो NATURAL NUMBER ही मिलेगा। अगर ये हो सकता है, ये पॉसिबल है इस केस के अंदर, तो हम क्या बोलेंगे कि NATURAL NUMBER are closed under addition. ठीक है। अब सेकंड है सब्ट्रैक्शन। अब जैसे कि कोई भी दो नंबर हमने 3 और 5 लिया है, सब्ट्रैक्शन कर दो 3 माइनस 5, तो आंसर क्या आएगा, माइनस टू। अब ये माइनस टू NATURAL NUMBER नहीं है, यानी कि क्या, NATURAL NUMBER are not closed under subtraction. Then after आएगा मल्टीप्लिकेशन। वैसे ही 3 और 5 का मल्टीप्लिकेशन कर लो, 3 इंटू फाइव, तो आंसर आएगा 15। ये 15 भी NATURAL NUMBER है, यानी कि NATURAL NUMBER are closed under multiplication. Then after आएगा डिवीजन, उसी को ले लो थ्री अपॉन फाइव या तो फिर फाइव अपॉन थ्री, दोनों में से कोई भी हमें आंसर NATURAL NUMBER में नहीं देगा, ये RATIONAL NUMBER बन जाएगा। ठीक है, so division, NATURAL NUMBER are not closed under division. अब हम सेकंड नंबर लेंगे जो कि हमारा WHOLE NUMBER, उसके अंदर आएगा 0 1 2 3 4 5 up to infinitive positive side. अब उसके अंदर हम चेक करेंगे कि WHOLE NUMBER है वो एडिशन के लिए क्लोज्ड है कि नहीं। तो जैसे हमने प्रीवियसली किया था, कोई भी दो नंबर ले लेते हैं और चेक करते हैं। अब यहाँ पे 0 का इंट्रोडक्शन हुआ है तो 0 को ऐड करते हैं, 0 और 5 को ले लो, चलो तो 0 प्लस 5 एडिशन कर दो तो 0 प्लस 5 आंसर 5 ही आएगा, मतलब कि ये भी WHOLE NUMBER है। दो WHOLE NUMBER का एडिशन करें तो WHOLE NUMBER मिलेगा, that means what, whole number is closed under addition. Then after आएगा सब्ट्रैक्शन। अब 0 और 5 को सब्ट्रैक्ट कर दो, 5 माइनस 0 करो तो 5 आएगा, लेकिन अगर मैं 0 माइनस 5 करूँ तो माइनस फाइव आएगा, जो कि WHOLE NUMBER नहीं है, यानी कि whole number are not closed under subtraction. Then after आएगा मल्टीप्लिकेशन, 5 इंटू 0 या तो 0 इंटू 5 आंसर आ जाएगा 0। That means what, the whole number are closed under multiplication. Last में आएगा डिवीजन, जैसे कि हम जानते हैं 5 अपॉन 0 करेंगे तो ये आंसर हो जाएगा नॉट डिफाइन। ठीक है, और ये नॉट डिफाइन है उसकी वैल्यू हमें पता नहीं है, इसलिए the whole number are not closed under division. अब हम बात करेंगे INTEGERS के बारे में। तो INTEGERS में सारे नेगेटिव नंबर 0 और सारे पॉजिटिव नंबर आएंगे, तो उसकी CLOSURE PROPERTY चेक करते हैं कि एडिशन में INTEGERS क्लोज है कि नहीं। तो रैंडमली कोई भी दो नंबर ले लो, जैसे कि माइनस थ्री ले लो और दूसरा 2 ले लो, तो माइनस थ्री प्लस टू का एडिशन करें तो आंसर क्या आ जाएगा, माइनस वन। अब माइनस वन इंटीजर है, यस माइनस वन इंटीजर में है, तो integer are close under addition. Then after subtraction की बात करते हैं, इसी दो नंबर को ले लेते हैं, माइनस थ्री माइनस माइनस टू, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, माइनस थ्री, सॉरी यहाँ पे प्लस टू है एक्चुअली, तो माइनस थ्री माइनस टू, तो आंसर हो जाएगा माइनस फाइव। और माइनस फाइव भी क्या है, that is also integer, so integer are close under subtraction. अब हम बात करेंगे मल्टीप्लिकेशन की, इसी दो नंबर से कंटिन्यू करते हैं, माइनस थ्री इंटू टू, तो आंसर क्या बनेगा, माइनस सिक्स। तो माइनस सिक्स क्या है, minus six is again integer, so integers are closed under multiplication. अब बात करते हैं डिवीजन की। एक बात समझ लो, जिसके भी अंदर जीरो आता है उसको हम डिवाइड नहीं कर सकते, तो माइनस थ्री अपॉन टू करेंगे तो वैसे भी RATIONAL NUMBER मिल रहा है, तो ये भी, ये तो डिफाइन होगा ही नहीं। लेकिन जब जीरो आ रहा है तो उसको डिवाइड करके देख ही लेना चाहिए, माइनस थ्री अपॉन जीरो। और जैसे कि हम जानते हैं कि जब जीरो डिवीजन में होता है तो उसकी वैल्यू हम डिफाइन नहीं कर सकते, that's why integers are not closed under division. अब हम लोग डिस्कस करेंगे RATIONAL NUMBER के बारे में। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एडिशन। अब RATIONAL NUMBER होता क्या है, जैसे कि हमने डिस्कस किया, किसी भी नंबर को आप पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हो तो वो RATIONAL NUMBER है। जैसे कि 2.5, तो 25 by 10, so that is a rational number. Okay, तो कोई भी दो RATIONAL NUMBER को लेते हैं हम लोग, माइनस टू पॉइंट फाइव को ले लेता हूँ और दूसरा ले लेते हैं 2 को। तो अगर इन दोनों का एडिशन करें तो क्या होगा, minus two point five plus two, तो आंसर कितना आएगा, माइनस जीरो पॉइंट फाइव। और माइनस जीरो पॉइंट फाइव यानी कि वो RATIONAL NUMBER है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं माइनस फाइव बाई टेन। तो rational number are closed under addition. Then after आएगा सब्ट्रैक्शन। चलो minus two point five minus two यानी क्या आएगा माइनस फोर पॉइंट फाइव, और माइनस फोर पॉइंट फाइव को हम लिख सकते हैं फोर्टी फाइव बाई टेन, तो ये भी RATIONAL NUMBER है। That means what, rational number are closed under subtraction. Then after number आएगा मल्टीप्लिकेशन। चलो उसी दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन करते हैं, minus two point five into two, तो आंसर कितना आएगा माइनस फाइव, और minus five again that is a rational number. So multiplica-, rational number are closed under multiplication. अब डिवीजन के बारे में मैंने पहले ही बताया था कि जीरो आएगा तो वो क्लोज्ड नहीं होगा, तो minus two point five upon two ले ले तो ये हो जाएगा आपका RATIONAL NUMBER. लेकिन अगर मैं जीरो को इंट्रोड्यूस करूँ, जैसे कि जीरो सबके अंदर आएगा, तो ये नॉट डिफाइन हो जाएगा, इसलिए ये डिवीजन नेचुरल, अ, RATIONAL NUMBER के लिए डिवीजन CLOSURE PROPERTY में नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम क्विक रीजन ले लेते हैं कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के लिए, अ, natural number, whole number, integer, rational number are closed है कि नहीं। तो सबसे पहले बात करते हैं एडिशन की। तो जैसे हमने प्रीवियसली देखा कि एडिशन के लिए सारे के सारे क्लोज्ड है, नेचुरल, होल, इंटीजर और रेशनल सारे के सारे एडिशन के लिए क्लोज्ड है। सब्ट्रैक्शन की बात करें तो NATURAL NUMBER के अंदर नेगेटिव साइन आने का चांस है, तो वो नहीं हो पाएगा। फिर WHOLE NUMBER की बात करें उसमें भी नेगेटिव नहीं है, तो इन दोनों के अंदर सब्ट्रैक्शन के लिए नेचुरल और WHOLE NUMBER क्लोज नहीं है, और इन दोनों के अंदर नेगेटिव नंबर इंक्लूडेड है, इसलिए इंटीजर और RATIONAL NUMBER सब्ट्रैक्शन के अंदर क्लोज आएंगे। फिर बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन, किसी बात का भी मल्टीप्लिकेशन करो आप लोग तो ये पॉसिबल है, तो सारे के सारे मल्टीप्लिकेशन के अंदर क्लोज्ड है, ठीक है। अब डिवीजन की बात करें तो NATURAL NUMBER में हालांकि ज़ीरो नहीं है, फिर भी NATURAL NUMBER के अंदर रेशियो नहीं आता, इसलिए वो डिवीजन के लिए क्लोज नहीं है। बाकी सब में ज़ीरो आता है, और हमने पहले ही डिस्कस किया जिसके डिनोमिनेटर में ज़ीरो आएगा वो क्लोज नहीं होगा, इसलिए WHOLE NUMBER, इंटीजर और rational number including natural number are not closed under division. चलिए अब नई प्रॉपर्टी स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है कम्यूटेटिविटी। अब सबसे पहले हम ये प्रॉपर्टी NATURAL NUMBER के लिए चेक करेंगे जिसके अंदर नंबर इंक्लूडेड है 1 2 3 4 5 up to positive infinite number. तो अब इसमें करना क्या है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, कोई भी दो NATURAL NUMBER ले लेते हैं जैसे कि 3 एंड 5। अब इन दोनों का एडिशन के लिए चेक करते हैं कि एडिशन के लिए कम्यूटेटिव है कि नहीं। तो उसमें क्या करना है, जैसे कि ये दो नंबर लिए उसका फॉरवर्ड ऑपरेशन करना है मतलब 3 प्लस 5, और उसका रिवर्स ऑपरेशन करना है मतलब 5 प्लस 3। तो हमें पता है कि इसका आंसर 8 आएगा और इसका भी 8 आएगा, राइट। अगर दोनों आंसर सेम आते हैं तो हम बोल सकते हैं कि addition is commutative for natural number. अब हम चेक करेंगे सब्ट्रैक्शन के लिए, वही दो नंबर रिपीट करते हैं 3 माइनस 5 और 5 माइनस 3। अब इसका आंसर आएगा माइनस टू, लेकिन इसका आएगा प्लस टू, तो ये दोनों इक्वल नहीं बनेंगे। That means what, subtraction is not commutative for natural number. Then after आएगा मल्टीप्लिकेशन, वही दो नंबर को रिपीट करो, 3 into five and five into three. अब इसका आंसर आएगा 15 और इसका भी आएगा 15। अब ये दोनों आंसर सेम है, that means what, multiplication is commutative for natural number. Then after आएगा डिवीजन। अब डिवीजन की बात करें तो 3 बाई 5 और 5 बाई 3। अब हमें पता है कि जैसे ही ऑर्डर चेंज किया इन दोनों का आंसर सेम नहीं आ रहा, तो this is not equal to, equal नहीं बनेगा, इसलिए डिवीजन कम्यूटेटिव नहीं है। किसके लिए, NATURAL NUMBER के लिए। नेक्स्ट है हमारा WHOLE NUMBER। WHOLE NUMBER के अंदर हमें पता है 0 से स्टार्ट होगा, 1 2 3 4 up to plus infinity. So सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे एडिशन के लिए। अब इसमें 0 इंट्रोड्यूस हुआ है तो हम 0 को ले लेते हैं और दूसरा एक नंबर ले लेते हैं 3, ठीक है। तो सबसे पहले हम एडिशन के लिए ट्राई करेंगे। ए प्लस बी, ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया, तो 0 प्लस 3 और 3 प्लस 0। अब हमें पता है इसका एडिशन 3 होगा और इसका भी 3 होगा, मतलब दोनों इक्वल है, यानी कि a plus B is equal to B plus A justify होता है। That means addition is commutative for whole number, ठीक है। उसी तरह सब्ट्रैक्शन की बात करते हैं तो 0 माइनस 3 और 3 माइनस 0, जब नंबर को अल्टर करेंगे तो इसका आंसर आएगा माइनस थ्री, इसका आएगा प्लस थ्री, दोनों इक्वल नहीं बनेंगे। अगर इक्वल नहीं बनेंगे that means what, subtraction is not commutative for whole number. उसके बाद आएगा मल्टीप्लिकेशन।
Zero into three is equal to three into zero, ठीक है, इसका आंसर आएगा ज़ीरो और इसका भी आंसर आएगा ज़ीरो। अगर आंसर इक्वल है तो multiplication is commutative for the whole number. उसके बाद बात करेंगे डिवीजन की, तो ज़ीरो बाई थ्री और three by zero, order change करने पर पता चल रहा है कि यहाँ पे ज़ीरो डिनोमिनेटर में है और ये हो जाएगा not define और ये हो जाएगा ज़ीरो, तो दोनों इक्वल नहीं बनेंगे, इसलिए division is not commutative for the whole number. अब हम बात करेंगे INTEGERS के लिए, तो INTEGERS में नंबर रेंज क्या है, minus infinity to plus infinity. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, हम कोई भी दो नंबर ले लेते हैं। चलो ज-, इस बार नेगेटिव को इंट्रोड्यूस करवाते हैं, माइनस थ्री और दूसरा लेते हैं ज़ीरो को। तो माइनस थ्री और ज़ीरो, मान लो कि ये ए है ये बी है, तो सबसे पहले एडिशन के लिए चेक करते हैं, माइनस थ्री प्लस ज़ीरो और ज़ीरो प्लस माइनस थ्री, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा, माइनस थ्री, और इसका भी आंसर आएगा माइनस थ्री, दोनों इक्वल है, इसलिए हम बोल सकते हैं कि addition is commutative for integers. उसके बाद बात करेंगे सब्ट्रैक्शन की। अब सब्ट्रैक्शन के लिए क्या होगा, माइनस थ्री माइनस ज़ीरो और यहाँ पर होगा ज़ीरो माइनस माइनस थ्री, ठीक है। तो ये बनेगा माइनस थ्री, लेकिन ये माइनस माइनस बन के हो जाएगा प्लस थ्री, तो ये दोनों इक्वल नहीं बनेंगे, इसलिए ये प्रॉपर्टी हमारी जस्टिफाई नहीं हो रही, इसलिए subtraction is not commutative for the integers. अब नेक्स्ट नंबर आएगा हमारा ए इंटू बी और बी इंटू ए, यानी कि मल्टीप्लिकेशन। तो बात करते हैं माइनस थ्री इंटू ज़ीरो और ज़ीरो इंटू माइनस थ्री। अब दोनों का मल्टीप्लिकेशन करो, किसी भी केस में आंसर तो ज़ीरो ही आना है। That means what, A into B is equal to B into A, ये जस्टिफाई होता है मल्टीप्लिकेशन के केस में। That's why multiplication is commutative for the integers. अब डिवीजन की बात करते हैं, जैसे ही हम ज़ीरो को देखेंगे डिनोमिनेटर में तो वो बनने से रहा माइनस थ्री बाई ज़ीरो और ज़ीरो बाई माइनस थ्री, ये दोनों इक्वल नहीं बनेंगे क्योंकि ये हो जाएगा not define और इसका आंसर हो जाएगा ज़ीरो। अब नेक्स्ट है हमारे RATIONAL NUMBER. अब RATIONAL NUMBER क्या है, किसी भी नंबर को आप पी बाई क्यू फॉर्म में लिख सकते हो तो उसको RATIONAL NUMBER बोलेंगे। Plus natural number, whole number और इंटीजर, ये तीनों के तीनों RATIONAL NUMBER में ही आते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम सेफ साइड कोई भी नंबर लेते हैं थ्री बाई टू और दूसरा नंबर कोई ले लेते हैं ज़ीरो। ज़ीरो को रखे डिवीज़न के लिए आपको काम में आएगा। तो इसको ए बोल देते हैं, इसको बी बोल देते हैं। चलिए एडिशन करते हैं, three by two plus zero और zero plus three by two, but obvious answer दोनों का एक ही आएगा। That means what, addition is commutative for the rational number. अब नेक्स्ट है सब्ट्रैक्शन। सब्ट्रैक्शन में लेंगे three by two minus zero और zero minus three by two. तो चेक करिए तो इसका आंसर आएगा थ्री बाई टू और इसका आएगा माइनस थ्री बाई टू, जो कि इक्वल नहीं है। अगर इक्वल नहीं है तो ये प्रॉपर्टी जस्टिफाई नहीं करती, इसलिए subtraction is not commutative for the rational number. अब आएगा मल्टीप्लिकेशन, तो थ्री बाई टू को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करो और ज़ीरो को थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करो, ऑर्डर चेंज करके दोनों का आंसर एक ही आएगा ज़ीरो। That's why ये प्रॉपर्टी जस्टिफाई होती है। तो multiplication is commutative for the rational number.
Next is a division. अब three by two comma zero और zero comma three by two, अब इसका आंसर लेने जाए तो ये हो जाएगा not defined और इसका आंसर हो जाएगा ज़ीरो। तो इन दोनों के केस में भी ये इक्वल नहीं है। That's why division is not commutative for the rational number. अब हम क्विक रीजन कर लेते हैं जो हमने चारों प्रॉपर्टी के लिए लर्न किया। तो नेचुरल, होल, इंटीजर और रेशनल के लिए कम्यूटेटिविटी में क्या है। अब आप टेबल को ध्यान से देखें तो एडिशन के लिए नेचुरल, होल, इंटीजर, रेशनल सब में कम्यूटेटिव है, लेकिन सब्ट्रैक्शन के लिए किसी में भी नहीं है। Then after multiplication में सब में है और डिवीजन में किसी में भी नहीं है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है एसोसिएटिविटी। अब उसको सबसे पहले हम NATURAL NUMBER के साथ क्लब करेंगे। तो NATURAL NUMBER के अंदर चार प्रॉपर्टी वेरीफाई करेंगे, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। अब अगर एडिशन एसोसिएटिव है NATURAL NUMBER के लिए, या तो सब्ट्रैक्शन या तो मल्टीप्लिकेशन या तो डिवीजन, तो ये सारे रूल्स फॉलो होने चाहिए। यानी कि क्या, अगर एडिशन है तो a plus B plus C bracket is equal to bracket A plus B plus C, यानी कि क्या, एसोसिएटिव के अंदर आपको ग्रुपिंग करना है। यहाँ पर B plus group, B plus C का ग्रुप है, यहाँ पर ए प्लस बी का ग्रुप है। तो उसी तरह से अगर ये वेरीफाई करता है तो एसोसिएटिव होगा, वरना नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले वैल्यू असाइन करते हैं ए बी सी की। मान लो ए का वैल्यू टू है, बी का वैल्यू फोर है और सी का वैल्यू सिक्स है। रैंडमली हमने तीन वैल्यू असाइन की है। अब सबसे पहले एडिशन की बात करेंगे तो two plus four plus six is equal to two plus four plus six. अब इसका आंसर वेरीफाई करेंगे तो क्या होगा, टेन होगा और यहाँ पे सिक्स प्लस सिक्स यानी कि twelve is equal to twelve. अब दोनों इक्वल हो जाएंगे, इसके लिए addition is associative for natural number. ठीक है, ये वेरीफाई हो गया। अब सब्ट्रैक्शन की बात करें तो सब्ट्रैक्शन के लिए क्या है, a that means two minus four minus six और यहाँ पर क्या है टू माइनस फोर और यहाँ पर है माइनस सिक्स। तो इसका आंसर क्या आएगा, सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, फोर माइनस सिक्स यानी कि माइनस टू और यहाँ पर सबसे पहले ब्रैकेट में टू माइनस फोर यानी कि माइनस टू और माइनस सिक्स। तो इसका आंसर क्या बनेगा, two minus minus plus two हो जाएगा और इसका माइनस टू माइनस सिक्स, इसका आंसर बनेगा फोर और इसका आंसर बनेगा माइनस एट, जो कि इक्वल नहीं है। इसलिए subtraction is not associative for natural number. अब उसके बाद बात करेंगे हम मल्टीप्लिकेशन की। तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, two into four into six और यहाँ पर भी two into four into six. ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, ब्रैकेट सॉल्व करते हैं पहले, ये होगा ट्वेंटी फोर, ये होगा एट इंटू सिक्स, तो ये आंसर होगा फोर्टी एट और इसका भी आंसर होगा फोर्टी एट, दोनों इक्वल है, that's why ये जस्टिफाई करता है। That's why multiplication is associative for natural number. अब बात करेंगे हम लोग डिवीजन की। तो डिवीजन की बात करने से पहले थोड़ी जगह बना लें।
चलिए, तो डिवीज़न के लिए हम क्या करेंगे, उसी नंबर को रखते हैं 2 डिवीज़न 4 डिवीज़न 6, और यहाँ पर भी उसी तरह 2 डिवीज़न 4 डिवीज़न 6। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो अगर आपको समझ में नहीं आया तो इस तरह से भी लिख सकते हैं 4 डिवीज़न 6 और यहाँ पर 2 डिवीज़न 4 डिवीज़न 6। तो इसका आंसर क्या बनेगा, 4 बाई सिक्स का बनेगा टू बाई थ्री और यहाँ पर वन बाई टू डिवीज़न सिक्स। ठीक है, अब इसका आंसर क्या बनेगा हम इस साइड देख लेते हैं। तो ये डिवीज़न है उसको रेसिप्रोकल लेते हैं तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू, तो आंसर बनेगा आपका 3। ठीक है, ये पहला आंसर हो गया। अब इसकी बात करते हैं तो इसका बनेगा क्या, वन बाई टू, ये डिवीज़न का करते हैं मल्टीप्लिकेशन तो आंसर बनेगा वन बाई सिक्स, तो आंसर आएगा आपका वन बाई ट्वेल्व। ये हो गया वन बाई ट्वेल्व, ये हो गया 3, दोनों इक्वल नहीं है। That means what, division is not associative for the natural number. अब नेक्स्ट है हमारा WHOLE NUMBER. अब देखो इंटरेस्टिंग बात क्या है, NATURAL NUMBER और WHOLE NUMBER में सिर्फ एक ही डिफरेंस है, जीरो का, जीरो इसमें एक्स्ट्रा ऐड हुआ। तो जो प्रॉपर्टी हमने NATURAL NUMBER के लिए अप्लाई की थी वही प्रॉपर्टी हम WHOLE NUMBER के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि इसमें मैं एग्जांपल ले सकता हूँ, ए का वैल्यू 2, बी का वैल्यू 4 और सी का 6, जैसे हमने प्रीवियसली दिया था। तो सारी प्रॉपर्टी जो NATURAL NUMBER की थी वही प्रॉपर्टी हम WHOLE NUMBER के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए एडिशन के लिए एसोसिएटिव होगा, होगा मतलब ये यस आएगा, सब्ट्रैक्शन के लिए नहीं होगा यानी ये नो आएगा, मल्टीप्लिकेशन के लिए होगा यस आएगा और डिवीजन के लिए नहीं होगा इसलिए नो हो जाएगा। सेम अगर हम डिस्कस करें आगे, WHOLE NUMBER के बाद क्या आएगा, WHOLE NUMBER के बाद हम बात कर सकते हैं INTEGERS की। तो INTEGERS के लिए क्या होगा, वही प्रॉपर्टी हम बात कर सकते हैं जो NATURAL NUMBER में है वो INTEGERS में भी है। तो जो NATURAL NUMBER में हुआ वो WHOLE NUMBER में भी है और वो इंटीजर में भी अप्लाई होगा, और उसी तरह RATIONAL NUMBER में भी वही चीज़ अप्लाई होगी। तो बार-बार एक ही चीज़ रिपीट करने का कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैं आपको इन शॉर्ट बता रहा हूँ कि जो प्रॉपर्टी NATURAL NUMBER की है वही प्रॉपर्टी WHOLE NUMBER और RATIONAL NUMBER की भी होगी। ओके, चलिए अब क्विक रिवीजन करते हैं एसोसिएटिविटी का। तो ये सारे हमारे नंबर्स हैं, NATURAL NUMBER, WHOLE NUMBER, integer, RATIONAL NUMBER, और यहाँ पर एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। तो अब जाहिर सी बात है एडिशन के लिए सब में यस आएगा और मल्टीप्लिकेशन में सब में यस आएगा, बाकी सब्ट्रैक्शन और डिवीजन के लिए एसोसिएटिव नहीं होगा। Thank you for watching our video. ये हमारा 8th स्टैंडर्ड का CHAPTER 1 का फर्स्ट पार्ट है। अगले पार्ट हम कंटिन्यू करेंगे। बेसिकली इस पोर्शन के अंदर हमने Introduction को कवर किया है और नेक्स्ट में हम एग्जाम्पल वो सब कवर करेंगे। Thank you for watching our video. Please like, share and subscribe our YouTube channel A J PATEL INSTITUTE.